हाई दोस्तों असलाव अलेकुम कैसे आप लोग मेरा नभील है मैं सेल बड़ी पे आया हूँ क्योंकि इनों ने मुझे इंडिया का पहला आइफोन 13 प्रो मैक्स जो है ये अरेंज करके दिया है खास आप लोग के लिए ताके आप प्री बुक करने के पहले इसकी पूरी अन्बॉक्सिंग देख लो और कि 12 प्रो मैक्स के किस तरीके से हमको कंपेर करने मिलता है क्या डिफरेंसे दोनों में यूँकि मुझे जो है काफी सिमिलर लग रहे है दोनों फोन्स तो आपको यहाँ पर इस वीडियो के अंदर ना से बिसकी अन्बॉक्सिंग करके बताऊंगा बलके 12 प्रो मैक्स से इसको कंपेर करके बताऊंगा यहाँ पर इसके उपर इसके उपर इसके उपर इसको अन्बॉक्स करते है बॉक्स के अंदर आपको मिलता है आईफोन 13 प्रो मैक्स कुछ इस तरीके से रखा हुआ इसको एक सिकेंट साइड में रखता हूँ आपको दिखा जिता हूँ बॉक्स के अंदर क्या है ओविसली कुछ नहीं रहेगा सिवाई यह लाइटनिंग टू टाइप सी के और यहाँ पर कुछ डॉक्यमेंट्स है तो वो चीज़ तो कोई द बाखी जो बॉडी है तो उस तो एक्जाक्ली सेम है अगर अलग से इसको देखे आप यहाँ पे जो है कोई भी इसको जो है 12 Pro Max ही बोलेगा लेकिन जब साथ में देखते है तो यहाँ पे समझ में आ जाता है that this is 13 Pro Max और यह है 12 Pro Max सामने का इस इस तरीके का पेपर हमको नजर आता है लगावा कोई भी प्लास्टिक यहाँ पे नहीं है which is a very nice thing यहाँ पे अगर हम साइट से देख लेते हैं दोनों फोन को साथ साथ देख लेते हैं तो आपको समझ में आ जागे कि exactly same है side में जो है वो ही volume rocker वो ही जो है silent switch bottom से भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको lightning port वैसा ही देखने मिलता है speaker grills, microphone का grill और यहाँ पे जो है right side पे भी आपको exactly सारी चीज़े same to same नजर आ रही है अब यहाँ पे एक फरक है मेरे 12 pro max में और इसमें कि यहाँ पे 12 pro max पे यह mm wave वाला antenna है जो के USA वाले model में आपको देखने मिलता है अब यहाँ पे सारी इसे दोस्तो same है लेकिन यहाँ पे अगर आप थिकनेस देखेंगे दोनों फोंस की तो उसमें फरक है 0.25 mm का फरक यहाँ पे इसके थिकनेस में है तो यहाँ पे थिकनेस जादा है 13 pro max की 12 pro max के मुकाबले और क्यों ऐसा है क्योंकि यहाँ बाटरी बड़ी दी भी है इसलिए देख लेंगे अपना आइफोन 13 pro max यहाँ पे सबसे पहला जो डिफरेंस आपको देखने में वह है यहाँ पे नौच में तो यहाँ पे नौच में क्या फरक है आपको अब जो है थीक से समझ में आएगा अब तक फोटोस में आपको समझ में नहीं आता है क्योंकि साइड ब मोड में रहता है स्क्रीन उसमें यहाँ पे नजर आना जीता है लेकिन उसका सही इस्तमाल जो यह स्क्रीन एक्स्ट्रा मिला है वो यहाँ पे आपल ने नहीं किया है विच इस बाट तिंग नौच तो चोटा कर दिया गाईज लेकिन यहाँ पे बेजल थोड़ा मुझे जबके वहीं पे आईफून 12 Pro Max वगरा जितने भी फोन है उनके उपर मैक्सिम जो है 60 Hz तक ही रिफ्रेश रेट सपोर्ट करता है तो यहाँ पे आप देख सकते है कि जो आईफून 13 Pro Max का डिस्प्ले है वो ज्यादा आपको फ्लूइड लगता है क्योंकि यहाँ पे प्रो मो अभी आपका save होगा बैटरी का डिस्पले में एक और चीज यहाँ पे चेंज़ किया एपल ने वह है यहाँ पे जो इप्राइटनेस यहां पे जो टिपिकल कंडिशिन है जैसे अभी यहाँ पे इस कमरे में हम बैठे वे हैं तो यहाँ पे जो प्राइटनेस है वो maximum जाती ह 1000 nits तक जो के पहले जाती थी 800 nits तक तो यह एक जो है यहाँ पर additional चीज आपने दिया है डिस्पले के अंदर अगली जो चीज यहाँ पर नई आई है दोस्तो नई बड़ी बैटरी के साथ वो यह है कि यहाँ पर नया चिपसेट है तो जादा efficient है जादा powerful है और यहाँ पर 6GB का RAM है जैसे पहले 12 Pro Max वगरा में भी था तो यहाँ पर आपको RAM management में कोई श्रू नहीं आएगा क्योंकि iOS है तो RAM management इसका जो है काफी अच्छा होता है और powerful चिपसेट दिया है जिसकी वज़े से camera में additional features दिया अब camera के उपर आ जाते और यहाँ पर पहले iPhone 12 Pro Max पर यह 2.5X तक zoom in करता था अब इसके अंदर जो टेलिफोडो लेंस है इसका जो aperture है वो slightly narrower है 12 Pro Max के मुकाबले तो हो सकता है low light में उतना अच्छा पफ़र्बनी करे टेलिफोडो लेंस लेकिन portrait shots वगरा इससे अच्छे आ सकते है लेकिन दोस्तों ultra wide angle camera और wide angle camera जो है इसका aperture Apple ने थोड़ा wide किया है जिसकी वज़े से low light shots बैटर आएंगे अब यहाँ पर जो नया chipset आया है guys उसकी मदद से आपको photography के अंदर कुछ नए modes देखने मिलते है जो कि यहाँ पर आपको देखने मिल जाएंगे यह किसी भी iPhone 12 series पे नहीं आएगा यह standard mode है यहाँ पर इसके बाद आपको देखने मिलता है rich contrast mode उसके बाद आपको यहाँ पर vibrant mode देखने मिलता है और उसके बाद warm mode है और यहाँ पर cool mode है यह जो है आपके image की vibrancy को change करेंगे जब आप photo लेंगे उस वक्त ही आप उसको जो है before taking the picture edit कर सकते है इसके बाद यहाँ पर आ जाते दोस्तों cinematic video mode तो यह cinematic video mode में क्या करता है आईए आपको demonstrate करके बताता हूँ मैं तो guys अभी हम लोग cinematic mode check out कर रहे है iPhone 13 Pro Max का यहाँ पर देख सकते है यह लड़का फ्रेम में खड़ा हुआ है और इसका जो background है इसने blur कर दिया है अभी यहाँ पर इसको मैं बोलूँगा अपने right side पर आगे बढ़ जाए तो यहाँ पर जाता है तो यहाँ पर इसका focus चेहरे पर maintained है अभी एक दूसरा जो character है हमारी film का वो यहाँ पर entry करते है तो यहाँ पर हम देखेंगे किस तरीके से उन पर focus shift होता है अभी यह तोड़ा पीछे जाएंगे तो यहाँ पर दोस्तो इनके उपर focus कर रहा है और पीछे जो दूसरा बंदा है उसको उसने blur कर दिया है अब यह जो आगे खड़ा है बंदा यह उसकी तरफ मुड़ेगा पीछे देखेगा और जैसी यह मुड़ेगा उसकी तरफ पीछे देखेगा तो यहाँ पर जो पीछे खड़ा वा लड़का है इसके उपर उसने कर दिया है focus तो यहाँ पर आप समझ सकते है कि कितना intelligent है यह cinematic mode इसके अलावा दोस्तो जो front और rear facing camera की जो photos है उसके अंदर आपको HDR 4 का support मिलता है iPhone 13 Pro Max में जबके iPhone 12 series में HDR 3 का support है तो slightly जो है better higher dynamic range वाले photos आप इससे निकाल सकते है battery life के बारे में दोस्तों मैं इतना ही बोलना चाहता हूँ कि Apple कभी भी अपना image capacity नहीं बताता बाद में पता किया जाता है वो test के जरीए से तो यहाँ पे दोस्तों जो iPhone 13 Pro Max है इसकी जो battery capacity है वो बताई जारी के तकरीवन 4000 image की है confirm करना पड़ेगा आगे जाके लेकिन इतना पता है कि धाई गंटे का जादा battery life देगा यह iPhone 12 Pro Max के मुकाबले iPhone 12 Pro Max अलरी जो है काफी जादा battery life के दाता है और वहीं पे 13 Pro Max जो है उसको भी excel करता है अगर आपको physical sim इस्तमाल ही नहीं करना है तो यहाँ पे dual e-sim भी आप setup कर सकते है 12 Pro Max जो series है या 12 series है उसके अंदर एक physical sim एक e-sim लगा सकते हो इसके अंदर आप dual e-sim लगा सकते हो physical की बिल्कुल भी आपको ज़रोद नहीं अगर आप चाहते हो वैसा करना तो लेकिन मैं तो वो चीज जो है recommend नहीं करूंगा तो दोस्तो यह थी unboxing और एक quick look iPhone 12 Pro Max के जुड़वा भाई iPhone 13 Pro Max की कैसा लगा आपको iPhone 13 Pro Max दोनों में को difference लगा कि ने लगा कि सिर्फ camera के अंदर जो size का फरक है वही फरक आपको नजर आया या फिर यह जो notch है दोनों का इसमें जो फरक है यह चोटा सा यही आपको नजर आया मुझे नीचे comments में लिखे ज़रूर दाईए क्या आप iPhone 12 Pro Max के उपर iPhone 13 Pro Max को prefer करेंगे अगर आपके बास अलड़ी iPhone 12 Pro Max है क्या आप मेरे से पागल हो जो जाके यह phone लेंगे मुझे comments में लिखे ज़रूर दाईए उमी करता दोस्तों आपको आज का वीडियो पसने होगा पसने होगा पसने होगा इसको like and share जरू कीजिए और मेरे इस चैनल को subscribe जरू कीजिए goodbye